यह रास्ता पंचायत ने बनाया था। पिछले साल आई बाढ़ के बाद से यह मार्ग खराब पड़ा है। कई बार सरपंच और अधिकारियों से बोल दिया, इसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं होती। बाढ़ आने के कारण यह रोड खराब हो गया था, हमने इसका प्रस्ताव बनाकर डाल दिया है। जब स्वीकृति मिल जाएगी तो हम रोड का काम लगवा देंगे। हम लोग भी जब उस मार्ग से निकलते हैं तो दिक्कत आती है। हर दिन सैकड़ों लोगों का होता है इस मार्ग से आना जाना। shivpuri जिले के लुकवासा अंतर्गत साखनौर पंचायत में रिजोदा से पिपरोदा बुजुर्ग की सड़क कई महीनों से जर्जर हालत में है। ऐसे में ग्रामीणों को आने जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ग्रामीण कई बार गांव के सरपंच से लेकर अन्य जिम्मेदार अधिकारियों से इस मार्ग को सही कराने की मांग कर चुके हैं, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। ग्रामीणों ने बताया कि इस मार्ग से सैकड़ों लोग हर दिन निकलते हैं। पैदल से लेकर वाहन चालकों को इस उबड़ खाबड़ रास्ते से निकलते समय हर पल किसी अनहोनी का खतरा बना रहता है। अभी बारिश के मौसम में तो इस मार्ग से निकलना ही मुश्किल हो गया था। अब जैसे तैसे लोग निकलते हैं तो हादसे का शिकार होकर चोटिल हो जाते हैं। इस रास्ते से अन्य गांव के लोग भी कभी कभी निकलते हैं। ऐसे में यह परेशानी केवल एक गांव की नहीं बल्कि आधा दर्जन ग्रामों के लोग इस खराब रास्ते से प्रभावित हैं।